दोस्कार दोस्तो एक बार फिर से स्वागत है आपको अपने यूट्यूब चैनल मेक फॉर मनी में दोस्तो आज किस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप अपने फेस्बुक पेज की नोटिफिकेशन को बंद किस तरह से कर सकते हैं अमेसा के लिए जिहां दोस्तो अगर आपके से कृक्टिफिकेशन आपके एमिल ऑईडिया फिर इसमेस की तुर्या फिर आपके फेसबुख नोटिफिकेशन बार ने बार बार देखने को मिलते हैं तो दोस्तो आप सिंपली इसको ट्रन ओफ या बंद कर सकते हैं तो दोस्तों इसके लिए क्या करना पड़ेगा तो चली बिना टाइम गवए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो simply दोस्तों मैंने facebook आप अपन कर लेजिए तो दोस्तों उसके बाद क्या करना है आपको राइट साइड में तो यहां तो मेरे फिलाल साइड में यहां पर आपको जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको यहां पर आपको कई तरह के उप्शन देखने को मिल जाएगा तो यहां पर आपको वो सभी नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगी जिसके थुरू आपके फॉन पर आताती है जैसे कि फेस्बुक के मैसेज कि आई मेल ए टैक्ट मैसेज के आप इन सभी को बंद करना चाहते हैं या फिर आप अपने इच्छावनो साल भी इसको बंद कर सकते हैं जैसे कि ओन फेस्बुक यानि फेस्ब भी आपको एक option देखने को मिल जाएगा निच्छे जैसे कि like page, new comments, post तो दोस्तों आप इसके अनुसार भी आप यहां से कोई भी notification को आप सपेसल बंद कर सकते हैं या फिर आप सभी को बंद करना चाहते हैं तो दोस्तों यहां पर आपको इस off के बटन पर क्लिक करके सभी notification क बंद कर देना है ठीक है अब इसी तरह से आप इस message के option पर जाके आप इसी तरह से इस off को कर देना है और इसके बाद आप इस email ID के भी option पर क्लिक करके को भी off कर देना है और last में जो text message है इस पर भी आपको आप कर देना है बस दोस्तों आपको बस यही एक setting और चेंज करनी ह इसके बाद दोस्तों आपके facebook page का कोई भी आपको email के थुरू या फिर text message या फिर आपके कोई भी mobile पर notification देखने को नहीं मिलेगी अगर कोई भी सुझाओ हो तो दोस्तों हमें comment box में जरूर बताएगा अगर वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों चैनल को subscribe करके जरूर चल